वाल गुड मॉर्णिंग प्लस्ट्रू क्लास तोड़े वो यार दिन गुएंग तो डिस्कॉस तर सेग्ड चैप्टर सम् बेसिक कॉंसेप्ट्स ऑफ मेक्रोग्नोमिक्स नौ अम इसको डिटेल में स्टेडी करेंगे अब इस चैप्टर में हमने कौन-कौन से टॉपिक डिसक ठीड चैप्ट्रूइब करेंगे ही सब्सक्राइब स्टरू इन्पर्श अप्रस ऐन्वेस्टमें अगे आते हैं हम इसको डिटेइल में स्टेडी करेंगे ताइप उफ गूद्स यह हमारा फॉपिक है है इसमें आते है फॉस्स्ट फैनल गूड्स आइड इंटर्मिड़ी पिच्छ है यह फाइनल गूट्स वह गूट्स होती है जिनमें यह दो फीचर में होते हैं च्रोप बाउंड़िस लाइन आफ पर्ड़क्शन में की अब हर प्रड़क्शन हर परड़क्शन करके अपने परड़क्शन लाइन तक फिनिष्ट तक पहुंच नहीं होता है पहले रोमिटी रेल था उसकी फर्दर पॉसरसिंग हुई फिर वो फिनिश फुट में चेंज हुआ अब फिनिश फुट तर पाउंचने के लिए वो फिनिश फुट्स बन गया है उसी को कहते है फाइनल फुट्स Second kind are ready for use by their final user अब इसको final user कौने है यूज करने के लिए ready है For example, machinery and plants अब इसमें आएगा final user होते के हैं Final goods में who are the final user? दो तरह के कुछे user होते हैं First is consumers, second is producer Consumers, final year user कौन-कौन से हो सकते हैं For example, clothes and shoes, etc Producer, are the final user इस चीज क्यों हो सकते हैं Plants and machinery, etc आगे आते हैं intermediate goods यह totally difference होता है final goods है These are those goods which are not cross the boundary line of production जो अपनी फ़रा boundary line of production से बाहर नहीं निकले हुएं मलब कि इनकी further processing अभी still pending है Second point, not ready for use by the final user अब यह final user के लिए immediately available नहीं होते हैं Third point is value addition is still left मलब इसमें अभी value जो आपने add करनी है goods की वो अभी further processing के बाद add होगे और वो value add होने के लिए still अभी left है For example, the part of milk which is sold to the producer for making sweets is treated as intermediate goods वो part मलब का जिसको आपने आगे क्या कर दिया है? सेल कर दिया है producer को क्यों ताकि वो क्या बना सके? sweets बना सके, मिठाईया बना सके तो वो क्या होगा? intermediate goods आगे आते हैं इसके difference between final goods and intermediate goods Final goods पर first चाहिए this goods are not used as raw material for production क्योंकि ये final goods और बन चुके होगे है पर final goods क्या है? available है final user के लिए तो raw material की तरह इसको नहीं use किया जाएगा intermediate goods this goods may be used as raw material for production क्योंकि इसकी अभी still production होनी बाकी है इसलिए इसको इस तरह raw material की तरह use किया जाता है second point is this goods are not resolved by the firm इस goods को दुबारा firm क्या करेगी? sale नहीं कर पाएगी इसमें कुछ भी addition नहीं कर पाएगी second, this goods may be resolved by the firm अब इस ये goods बन चुकी है अब इसको आगे value add करके वो दुबारा sale कर सकती है third, value is not to be added this goods अब इस value अब finish good बन चुका उसमें दुबारा value नहीं add होगी मलब कि market price उसमें दुबारा फिर ये नहीं add नहीं होगा बर intermediate goods में क्या है वो अभी processing में है तो उसकी value add होनी goods में अभी बाकी है जब उसकी processing हो जाएगी तब इसकी exact value add की जाएगी fourth, this goods are included in estimation of national income fourth और intermediate goods क्यों होते है this goods are not included in estimation of national income कहता है कि final goods तो national income में add किये जाते है बट जो intermediate goods होते हैं उनको national income में add नहीं किया जाता है इसका reason यह है for example table ले लिए अब table के एक finish goods है अब उसमें आपने wood लगाई है अब लगाई है, अब हम wood की value already table में add हो चुकी हुई है तो अब उसको दुबारा थोड़ी add करोगे तो इसलिए इसको national income में दुबारा add नहीं किया जाता है क्योंकि wood की value already table में add हो चुकी है और हमने table की value निकाल दी हुई है इसलिए final goods की value को add किया जाता है national income में और intermediate goods को value को add नहीं किया जाता है national income में यह very important point था आग गे आते हैं इसकी second point पे consumer goods and capital goods consumer goods के होते हैं जो consumer use करेगा these are those goods which are directly used for satisfaction of human wants जे human की wants को directly क्या करता है satisfied कर देता है for example ice cream, milk, accept अब आगे इनकी further आजाती है types of consumer goods first is durable goods, second is semi-durable goods, third is non-durable goods, fourth is services अब इनको detail में study करेंगे first durable goods, these are those goods which can be used for several years मतलब कि जिसको हम कई सालों तक use कर सकते हैं and are of relatively high value, जिनकी value भी क्या होती है जादा होती है, मतलब कि indirect income meaning क्या durable goods जिसको काफिर सालों तक use किया जाता है और इसकी value भी क्या होती है, जादा होती है for example car and scooter, etc second type है semi-durable goods ये durable goods से क्या होती है, इसकी value थोड़ी कम होती है और ये mostly one year के लिए ही use किया जाती है these goods are those goods which can be used for period of one year मतलब कि ये one year के लिए use होती है and not of relatively great value मतलब कि उसकी durable goods की value से कम value है for example cloth and procreate, etc आगे आते हैं, third type non-durable goods वो goods जिसको आप immediately single act of consumption करती है और उसका दुबारा use नहीं हो सकता और इसकी value भी क्या होती है, बहुत कम होती है for example, perished food food में क्या आ जाता है, perishable vegetables जिसको आप एक पायर consume कर सकती है और उसके बाद उसकी single time use होते है और उसके बाद आपको उसको consume करने के बाद उसका use नहीं कर सकते है next type is services services are those which are non-material goods which directly satisfy human wants जो हमें, जिसको हम touch नहीं कर सकते है non-material goods था है, पर satisfy करती है human wants को for example, doctor and lawyer, etc जो हमें services provide करते है आगे आते हैं, capital goods capital goods are those quotes which are used in production of a test of production for several years and which are of high value जो कई सालों production के लिए use किया जाती है और इसकी value क्या होती है? जादा होती है और इसको mostly कौन use करता है? producer use करते है इसलिए इसको capital goods करते है for example, plant and machinery जो क्या use करता है? producer use करता है अपनी production के लिए आगे next concept है हमारा concept of stock and flow stock क्या आपते है? stock is quantity mere at a particular point of time एक particular point of time में आपका इसको quantity क्या करते हों mere करते हों for example, आपके bank account में 1 January 2019 को कितना balance था? वो उसने क्या करे रहे है? वो stock है आपका एक time period में आपका कितना balance था? second example क्या लेसे? water in tank tank में कितना पानी है? आगे next आज आता है meaning of flow flow is quantity mere at a specific period of time जिसको आप क्या करते है? specific period of time तक क्या mere करते रहते हैं for example, pocket money for a month आपकी pocket money कितनी है मन्रा मन्स की leakage from water tank tank में से आपके पानी की leakage हो रही है तो वो क्या होगा? flow आगे next concept है concept of gross investment gross investment क्या होती है? expenditure on the purchase of fixed asset जो आपने expenditure किये हैं किसे purchase करने के लिए fixed asset को और inventory stock को inventory stock और fixed asset को purchase करने के लिए जो आपने expenditure किये हैं वो क्या होती है? gross investment gross investment क्या होती है? total investment अब gross investment को ही निकालते कैसे हैं? equal to expenditure on purchase of fixed asset during accounting यह मतलब कि 1 year जो आपने expenditure किये हैं purchase करने के लिए fixed asset को plus expenditure on the inventory during accounting यह जो आपने खर्चा किया है inventory stock को purchase करने के लिए accounting यह जो आपने खर्चा किया हैं